एक गरीब घर की लड़की थी जिसका नाम था सुनीता, जिसको कपड़ों में कलर करना बहुत अच्छे से आता था और उसने अपने इस हुनर का इस्तेमाल करके एक अच्छी सी दुकान खोली। उसकी दुकान बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी। उसकी दुकान पर दूर दूर से लोग आते थे अपने कपड़ों पे कलर करवाने के लिए। पास के गाँव में एक सेठ रहता था। वो सेठ सुनीता की प्रसिद्धि से बहुत ज़्यादा ही जलता था। वो सुनीता को नीचा दिखाने के लिए एक योजना बनाता है और उसी योजना के साथ वो सुनीता की दुकान पर जाता है और जाकर कहता है सुनीता से,
मुझे इस कपड़े पर कलर करवाना है। लेकिन मुझे नीला, काला, हरा, पीला, लाल, गुलाबी, बैंगनी, नीला ये कलर नहीं करवाने हैं।
सुनीता को सेठ जी का मंसूबा समझ में आ जाता है और वो थोड़ी देर सोचने के बाद सेठ जी से कहती है, लाओ सेठ जी, ये कपड़ा मुझे दे दो। आप जैसा चाहते हो वैसे ही मैं इस कपड़े को रंग दूँगी, लेकिन आपको कपड़ा लेने के लिए सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार को छोड़कर किसी भी दिन पे आप आ जाना। सेठ जी को सुनीता की सूझबूझ का पता अच्छे से चल जाता है। सुनीता कपड़े को अलमीरा में रख देती है। सेठ जी सोचता है कि यहाँ से निकलने में ही फ़ायदा है और सेठ जी दबे पाँव वहाँ से निकल जाता है।